Welcome to plant बाज़ार। तो किसान साथियों, आज हम आपको दिखाएंगे vnr अमरूद। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं vnr अमरूद का पेड़ में कितना ज़्यादा परिमाण में फल लगे हुआ है, पूरा भरपूर फल लगता है vnr में। तो यहाँ पे आप देख देखेंगे कि हर फल में आपको कैब और पन्नी लगा के रखे हैं। तो ये जो आप वीडियो जो आप देख रहे हैं ये महाराष्ट्र का गोंदिया ज़िला का वीडियो है। यहाँ पे हम जाके ये विजिट करके यहाँ पे वीडियो बनाया था। तो आप यहाँ पे देखेंगे कि हर पेड़ में भरपूर फल लगे हैं। तो इसी तरह अगर कोई भी किसान vnr अमरूद का खेती करना चाहती है तो खेती करने के लिए आपको कुछ चीज़ का आपको ध्यान में रखना होगा। तो आगे वीडियो में हम एक एक करके वही बात आपको साथ शेयर करेंगे। तो vnr अमरूद यहाँ पे आप देखेंगे जो ये यहाँ पे जो farming करके रखा है तो ये डीप सिस्टम से सिंचाई होता है इसका। तो vnr अमरूद खेती करने से पहले आपको जो है ज़मीन को रेडी करना है। तो ज़मीन आप किस तरह से रेडी करेंगे, एक एकड़ ज़मीन में आ, सात से आठ टोली करके आप गोबर के खाद मिक्स करके उसका खुदाई कीजिए। खुदाई करने के बाद आपको इसको प्लांट पंद्रह बीस दिन तक आपको ऐसा छोड़ दे, पानी दे के छोड़ देना है। उसके बाद आपको प्लांटेशन करने के लिए रेडी होगा ज़मीन। तो साथ ही साथ जो है vnr अमरूद का आ, अगर कोई भी किसान लगा रहे तो उसको एक सही डिस्टेंस भी होना ज़रूरी है। तो यहाँ पे आपको सही डिस्टेंस जो माना जाता है महाराष्ट्र के अंदर आपको आठ बाई दस जो है अमरूद का सही डिस्टेंस होता है। तो आठ बाई दस में आप गड्ढा खोदने के बाद ये आपको प्लांट को आपको प्लांटेशन करना है। एक चीज़ ध्यान में रखना होगा कि प्लांट जब आप प्लांटेशन कर रहे हैं उसी टाइम आपको पानी का जो है सुविधा अच्छा तरह से आपको होना चाहिए, क्योंकि उसी टाइम आपको सबसे ज़्यादा पानी का ज़रूरत होता है। साथ ही साथ जो है आपको और भी जो आ, उसका जो ट्रीटमेंट वगैरह है, उसका जो दवाई वगैरह है, वो हम आपको हमारा जब हमारा पास एक प्लांट खरीदेंगे आप उसी टाइम आपको बता के दिया जाएगा कौन सा कौन सा दवाई आपको इस्तेमाल करना है। तो साथ ही साथ यहाँ पे आप देखेंगे कि फल इतना ज़्यादा परिमाण में पकड़े हैं कि, कि वहाँ पे रस्सी दे के इसको बांध के डाली को बांध के रखा है ताकि टूट टूट ना जाए। तो साथ ही साथ जो है अमरूद में आपको जब फल आ जाएगा उसी टाइम आपको कैब और पानी लगाना ज़रूरी है। अगर आप पानी और कैब और पानी अगर नहीं लगाएंगे तो जो है आपको फल का ऊपर जो चमक है वो नहीं रहेगा, इसीलिए आपको कैब और पानी लगाना ज़रूरी है। साथ ही साथ जो है बहुत सारा किसान ये करते हैं कि एक एक फल को तोड़ दे के ये एक टहनी में अगर दो फल आती है तो एक को तोड़ दे के एक को रख देते हैं। उसी हिसाब से क्या होता है आपको एक एक फल का वजन बहुत ज़्यादा हो जाता है, जो आपको एक के जी के ऊपर जाता है।
अगर फल का परिमाण का साइज़ का परिमाण अगर बड़ा हो जाता है तो आगे जाके आपको बहुत सारा नुकसान भी झेलना पड़ेगा, क्योंकि वो ज़्यादा फल मोटा होने के वजह से आपको पीछे में आपको फट जाता है, ज़्यादा मतलब ये होने से ख़राब हो जाता है पीछे में। तो इसीलिए जो है आपको जितना सारा फल आएगा उतना फल आपको रखना चाहिए। साइज़ जो है फल का सही जो साइज़ आपको लेना चाहिए वो आपको चार सौ ग्राम से पाँच सौ ग्राम छः सौ ग्राम के अंदर आपको रखना चाहिए, ताकि आपको फल वो मार्केट में अच्छे दाम में बिक जाए और आपको नुकसान भी आपको झेलना नहीं पड़ेगा। तो साथ ही साथ जो है अगर कोई भी किसान इसको अगर farming करना चाहती हो तो नीचे जो नंबर दिया है इसी नंबर पे आप संपर्क कीजिए, ताकि आपको अच्छी से अच्छी क्वालिटी का प्लांट आपको मेरा पास से प्रोवाइड हो जाएगा। इसके विषय में अगर आपको और भी कुछ जानकारी चाहिए तो नीचे दिया गया नंबर से आप संपर्क कर सकते हो। वीडियो को इतना देर तक देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।